जय श्री कृष्णा दोस्तों, आज हम बनाएँगे आलू पालक के चटपटे पकौड़े। आज हम बताएँगे होटल रेस्टोरेंट में आलू पालक के बहुत ही टेस्टी और क्रिस्पी पकौड़े कैसे बनाए जाते हैं। तो आज हम थोड़ा डिफरेंट तरीके से बनाएँगे, जिससे पालक के पकौड़े ना ही तेल पिएँगे, ना ही इसके कलर चेंज होंगे और खाने में बहुत ही स्वादिष्ट लगने वाले हैं। एकदम क्रिस्पी करारा ये पकौड़ा बनकर तैयार होता है। तो आप इसे एक बार ज़रूर बना के ट्राई कीजिएगा। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो इसे बनाने के लिए हम लिए हैं पालक। पालक हम एक बंच लिए हैं और इसे हम अच्छे से धोकर साफ़ कर लिए हैं और इसे हम मोटे मोटे टुकड़ों में कट कर लिए हैं। तो ध्यान रहे हमें पालक को एकदम अच्छे तरीके से धोना रहता है। चार से पाँच पानी से हम इसे धोते हैं ताकि इसके सारे डस्ट जो है वो निकल जाए। तो मैं इसे एकदम अच्छे तरीके से धो के और कट कर ली हूँ। और साथ में मैं ली हूँ दो ग्रेट किया हुआ आलू। तो मैं दो बड़े साइज़ का आलू को एकदम अच्छे से ग्रेट कर ली थी और इसे चार से पाँच पानी धोने के बाद इसके पानी को हम एकदम अच्छे से निचोड़ लेंगे। तो आप चाहे तो इसे कॉटन के कपड़े में भी पोंछ सकते हैं। तो मैं इसे एकदम अच्छे से पानी को निचोड़ ली हूँ। पालक का भी पानी में अच्छे से एकदम से स्टैंडर्ड में रख के इसका पानी जो है निकाल ली हूँ। ध्यान रहे हमें आलू में भी पानी अच्छे से निकालना रहता है और पालक का भी पानी एकदम अच्छे से धो के सुखा लेना रहता है। तो आप इसे पहले से धो के आधे घंटे के लिए छोड़ दें ताकि इसका पानी सारे झड़ जाए। तो इस तरह से हमारा पालक का पानी निकल गया है। अब हम इसमें डालेंगे दो बड़े चम्मच से बेसन। साथ में हम डाल ले रहे हैं स्वाद अनुसार नमक। और नमक डालने के बाद हम पालक, बेसन और नमक को एकदम अच्छे तरीके से स्मैश कर लेंगे ताकि हमारा ये जो पालक और बेसन जो है अच्छे से स्मैश हो जाए और पालक हमारा एकदम सॉफ्ट हो जाए और इसका पानी जो भी है वो रिलीज़ हो जाए। तो इस तरह से पहले हम नमक और बेसन के साथ में पालक को अच्छे से स्मैश कर लेते हैं। तो स्मैश करते ही पालक जो है पानी को अच्छे से छोड़ देता है और अच्छे से हमारा स्मैश हो जाता है पालक। तो एक मिनट तक हम बेसन के साथ में अच्छे से स्मैश कर लेते हैं। एकदम परफेक्ट तरीके से हमारा पालक जो है स्मैश हो चुका है, आप देख सकते हैं। स्मैश करते ही एकदम से कम हो जाता है ये। तो इस तरह से अच्छे से स्मैश कर लेंगे। तो आप जब भी पालक को काटें तो पकौड़े बनाने के लिए तो थोड़ा मोटा मोटा साइज़ का कट करें। तो इससे हमारा पालक का पकौड़ा जो है एकदम क्रिस्पी बनकर तैयार होता है। तो हम अच्छे से स्मैश कर लिए हैं बेसन और नमक डालकर पालक को, आप देख सकते हैं। अब हम इसमें डालेंगे दो मीडियम साइज़ का कटा हुआ लच्छेदार प्याज। तो मैं पहले से प्याज को कट करके रख ली हूँ, आप देख सकते हैं एकदम लच्छेदार में कट की हूँ। अब हम इसमें डाल देंगे पालक के साथ में। इससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है हमारे पकौड़े में। इसे डालने के बाद फिर मैं इसे अच्छे से पालक के साथ में स्मैश कर लूँगी और ताकि हमारा जो ये प्याज, पालक, बेसन है एकदम अच्छे से स्मैश हो जाए। बहुत ही क्रिस्पी करारा ये पकौड़ा बनकर तैयार होता है इस तरह से बनाने से। तो मैं प्याज को अच्छे से स्मैश कर ली हूँ। अब हम इसमें डालेंगे लहसुन, अदरक और हरी मिर्च को मैं पहले से कूट के रखी थी।
तो दो बड़े चम्मच से मैं लहसुन, अदरक और हरी मिर्च को कूट ली थी, इसमें डाल दे रही हूँ। इससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है। आप चाहे तो लहसुन अदरक को कट करके भी डाल सकते हैं। साथ में मैं ग्रेट किया हुआ आलू को डाल दे रही हूँ। तो ध्यान रहे, जब भी आलू को आप ग्रेट करें तो इसे आप अच्छे से इसका पानी निकाल लें। तो मैं इसे स्टैंडर में रख के इसका पानी निकाली हूँ और हाथ से निचोड़ निचोड़ के इसका पानी को मैं निकाल ली हूँ। आप चाहे तो कॉटन का कपड़ा में दबा के भी इसके पानी को निकाल सकते हैं। अब हम इसमें डालेंगे साथ में दो बड़े चम्मच से चावल का आटा। इससे हमारा एकदम से क्रिस्पी बनकर पकौड़ा तैयार होगा। और साथ में हम कुछ मसाले पाउडर डालेंगे तो आधी चम्मच हल्दी पाउडर, आधी चम्मच हम डाले हैं लाल मिर्च पाउडर, आधी चम्मच हम धनिया पाउडर, आधी से थोड़ा कम हम इसमें काली मिर्च पाउडर डाले हैं, आधी चम्मच हम जीरा पाउडर डाल देंगे और साथ में हम इसमें डालेंगे आधी से थोड़ा कम हम इसमें गरम मसाला पाउडर डाल दे रहे हैं। तो इस तरह से सारे मसाले पाउडर को डाल लेंगे और आलू चावल के आटे के साथ में हम पालक के साथ में अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो इसे हमें एक से दो मिनट तक एकदम अच्छे से मिक्स करना रहता है। इससे हमारा पकौड़ा जो है एकदम परफेक्ट तरीके से बनकर तैयार होता है। तो हम इसे हाथ से इसे अच्छे से स्मैश कर लेंगे एक मिनट के लिए। बहुत ही क्रिस्पी करारा बनकर इस तरह से पकौड़ा हमारा तैयार होने वाला है। आप इसे एक बार बना लेंगे तो बार बार बनाना इसे पसंद करेंगे। तो इसे आप शाम में चाय के टाइम पे या फिर कोई घर पे मेहमान आ जाए या फिर पार्टी फ़ंक्शन में बनाइए इस पकौड़े को, सभी को बहुत ही पसंद आने वाला है। तो आप देख सकते हैं एकदम अच्छे तरीके से हम स्मैश कर लिए हैं। अब इस तरह से हम एकदम से नींबू के आकार में पोर्शन को उठाएँगे और गोल गोल हल्के हाथ से दबाते हुए बनाएँगे। ध्यान रहे इसे हमें एकदम से हाथ से दबा के नहीं डालना रहता है, हल्के हाथ से बस गोल गोल हिला डुला के बना लेंगे और फिर हम इसको फ्राई कर लेंगे। तो हम कढ़ाई में ऑयल रखे हैं गर्म होने के लिए। जब हमारा ऑयल गर्म हो जाए तो हम आँच का फ्लेम एकदम मीडियम हाई फ्लेम कर देंगे और फिर इसमें हम कढ़ाई में पाँच से सात पकौड़े को डालते हैं और मीडियम हाई फ्लेम पर अलटते पलटते एकदम क्रिस्पी करारा हम पकौड़ा बना के तैयार करते हैं। तो इस तरह से हमारा पकौड़ा जो है एकदम बढ़िया तरीके से बनकर तैयार होने वाला है। तो मैं इसे एकदम से क्रिस्पी करारा होने तक इसे पकाऊँगी। तो मैं इसे हाई फ्लेम पे नहीं पकाती हूँ। अगर हाई फ्लेम पे पकाएँगे तो आपका अंदर से एकदम से क्रिस्पी बनकर नहीं तैयार होगा पकौड़ा, ऊपर से पक जाएगा, अंदर कच्चा ही रह जाएगा। इसलिए हम मीडियम हाई फ्लेम पे इसे पकाते हैं। तो आप देख सकते हैं अलटते पलटते मैं इसे एकदम परफेक्ट तरीके से पका रही हूँ। एकदम अच्छा कलर हमारा आ गया है पकौड़े का, एकदम गोल्डन ब्राउन हो चुका है हमारा पकौड़ा। तो अब हम तेल को ड्रेन करते हुए इसे निकाल लेंगे। तो आप इस तरीके से पकौड़े बना के ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत ही परफेक्ट तरीके से पकौड़ा बनकर तैयार होता है और बहुत ही स्वादिष्ट बनकर तैयार होता है। तो इस तरह से आप देख सकते हैं हम पकौड़े को बना लिए हैं और बाकी पकौड़े जो बचे हैं उसे भी मैं फ्राई कर ले रही हूँ। तो हम इसी तरह से एक एक करके सारे पकौड़े को तल लेंगे। बहुत ही मज़ेदार ये बनकर तैयार होता है, एकदम क्रिस्पी करारा बनकर तैयार होता है। जिसे भी आप परोसेंगे एक बार ज़रूर पूछेगा इस रेसिपी के बारे में आपसे और आपका तारीफ़ किए बिना नहीं थकेगा। तो इस तरह से आप अपने घर में पालक और आलू का पकौड़ा बना के ज़रूर ट्राई कीजिएगा। इस तरह से हम सारे पकौड़े को फ्राई कर लिए हैं और लास्ट में हम चार से पाँच हरी मिर्च को बीच से कट करके और फ्राई कर लेते हैं। इससे पकौड़े के साथ में खाने में बहुत ही मज़ेदार लगता है। तो इस तरह से हरी मिर्च को भी मैं फ्राई कर ले रही हूँ। अब हम इसे गर्मा गर्म सर्व करेंगे। आप देख सकते हैं कितना क्रिस्पी करारा हमारा पकौड़ा जो है बनकर तैयार हो गया है। तो इसे आप हरी मिर्च के साथ खाइए, बहुत ही मज़ेदार लगने वाला है। और हरी चटनी के साथ खाइए या फिर टमाटो केचप के साथ खाइए। तो इसे आप शाम के टाइम में चाय के टाइम पे बना के खाइए, बहुत ही मज़ेदार रेसिपी है, एकदम क्रिस्पी करारा बनकर तैयार होता है। तो अगर आपको हमारी ये रेसिपी पसंद आई हो तो please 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 like subscribe share करना नहीं भूलिएगा। और इस तरह से अपने घर में आलू पालक का पकौड़ा बना के ज़रूर ट्राई कीजिएगा और कमेंट करके बताइएगा कि आपका आलू पालक का पकौड़ा कैसा बना। तो मैं इसे आपको तोड़ करके दिखा रही हूँ कि कितना क्रिस्पी और क्रंची हमारा पकौड़ा बनकर तैयार हुआ है। बहुत ही मज़ेदार चटपटा ये पकौड़ा बनकर तैयार होता है। तो मैं इसे सर्विंग प्लेट में टमाटो केचप के साथ सर्व करने वाली हूँ। तो इस तरह से आप अपने घर में ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो मैं मिलूँगी आपको एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।